आज एक नहीं दो दो व्रत की फलाहारी रेसिपी बनाएंगे, वो भी बहुत इंस्टेंट। सबसे पहले हम बनाएंगे सिंघाड़े के आटे की सादी पूड़ी। बिल्कुल फुली फुली पूड़ी बनती है फ्रेंड्स। तो यहाँ पर हमने 250 ग्राम सिंघाड़े के आटे को अच्छे से चाल लेना है। पैकेट का सिंघाड़े का आटा हो या ओपन हो, उसको हमेशा चाल कर ही यूज़ करना चाहिए। आप देख सकते हैं पैकेट वाला है फिर भी कितनी गंदगी है। अब थोड़ा थोड़ा पानी डाल के बिल्कुल परफेक्ट आपको डो रेडी करना है। इसका डो ना बहुत मोटा रहेगा और ना ही बहुत पतला रहेगा, मीडियम साइज़ का डो रहना है फ्रेंड्स, क्योंकि इसको बेलना नहीं है, हाथों से बस चपटा करके आपको डायरेक्टली कढ़ाई में इसको फ्राई करना है। तो आपको मीडियम साइज़ का ही डो लगाना है। बहुत कम मात्रा के पानी में ये रेडी हो जाता है इसका डो। तो ये देख सकते हैं बिल्कुल मैंने थोड़ा सा पानी डाला था और बिल्कुल परफेक्ट डो बन करके रेडी हो गया है। तो चलिए फटाफट से हम पूड़ी रेडी कर लेते हैं। पूड़ी रेडी करने के लिए आटे में से थोड़ा सा डो तोड़ लिया, दोनों हाथों पे पटक पटक के बिल्कुल इसको चिपटा कर दिया। छोटी पूड़ी के आकार के शेप का ये जब हो जाए तब आपको इसको फ्राई करना है। इधर हमारे रिफाइंड ऑयल गर्म हो चुके हैं, हम इसको चेक कर लेते हैं। ये देखिए फ्रेंड्स, बिल्कुल परफेक्ट हमारा रिफाइंड ऑयल गर्म है। अब हम इसमें पूरी को फ्राई करेंगे। आप चाहें तो देसी घी में भी फ्राई कर सकते हैं, वो आपकी चॉइस है। बिल्कुल सावधानीपूर्वक वन बाय वन करके पूरियों को फ्राई कर लें। फ्रेंड्स, आपके तेल बहुत ज़्यादा गर्म नहीं होने चाहिए, नहीं तो आपकी पूरियाँ बिल्कुल जल जाएंगी और पकेंगी नहीं। बिल्कुल लो फ्लेम पर आपको क्रिस्पी पूरियाँ बन करके रेडी करनी है। तो आप देखिए मैंने दो पूरियाँ रेडी कर लिए हैं, बाकी भी पूरियों को इस तरह से मैं छान लेती हूँ। उसके बाद हम इसको निकाल लेंगे और उसके बाद हम सर्व करेंगे एक सब्जी के साथ। वो सब्जी मैं बाद में बनाना बताऊंगी आपको। तो ये लीजिए हमारी और पूरियाँ बन करके रेडी हो गई हैं। आपको सभी पूरियों को बिल्कुल लो फ्लेम पर फ्राई करना है फ्रेंड्स। जैसा कि मैं पहले बता चुकी हूँ कि हाई फ्लेम पर आपकी सारी पूरियाँ जल जाएंगी, बिल्कुल भी क्रिस्पी करारी नहीं हो पाएंगी। अगर आप ये पूरियाँ बना के खाते हैं तो बिल्कुल कचौरी वाली फीलिंग आएगी। आप देखिए कितनी बढ़िया हमारी पूरियाँ सारी फूल चुकी हैं। फटाफट से हम सारी पूरियों को निकाल करके सर्विंग बाउल में सर्व करते हैं। उसके बाद हम सब्जी बनाएंगे। तो ये लीजिए आ चुकी हैं हमारी गर्मा गर्म सिंघाड़े के आटे की पूरियाँ, बिल्कुल परफेक्ट। अब चलते हैं फ्रेंड्स इसके साथ सब्जी रेडी करने। बिना सब्जी के पूरियाँ अधूरी हैं। मैंने यहाँ पर पाँच से छः उबले हुए आलू लिए हैं। पहले से मैंने आलू को उबाल कर छिलका उसका उतार लिया है ताकि वीडियो बनाने में आसानी हो सके। अब बीच से सभी आलू को स्क्वायर शेप के छोटे टुकड़ों में आपको कट कर लेना है, जैसा कि मैं कट कर रही हूँ। अच्छा, आप लोगों के मन में कुछ सवाल आ रहे होंगे कि हम उबले आलू की जगह कच्चा आलू भी ले सकते हैं। तो कच्चा आलू आप ले सकते हैं फ्रेंड्स, पर वो वाले जब आलू आप इस तरीके से बनाएंगे तो बिल्कुल सब्जी वाली फीलिंग आती है। इस तरीके का फीलिंग बिल्कुल नहीं आता, ना ही इसका टेस्ट आता है। तो आप ऐसे ही आलूओं को बनाएं। कढ़ाई को प्रीहीट होने के बाद दो चम्मच देसी घी डालें, आधा टीस्पून जीरा डाल के भून लें। इसके साथ ही आप दो से तीन हरी मिर्ची कट करके डाल दें। तीखा आप अपने अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा रख सकते हैं। आधा मिनट भूनने के बाद उबले हुए कटे आलूओं को इसमें डाल दें। आपको बहुत अच्छे से मिक्स करना है ताकि जीरा और मिर्ची की कोटिंग सभी आलूओं पर अच्छे से चढ़ जाए।
फ्रेंड्स, ओपन में आपको दो से तीन मिनट तक ऐसे ही आलूओं को फ्राई कर लेना है। उसके बाद 25 ग्राम मूंगफली को हमने पहले से रोस्ट करके रखा है, इसको डाल देना है। ऊपर से आधा टीस्पून गोल मिर्च पाउडर, स्वाद अनुसार जाएगा सेंधा नमक। अब थोड़ा सा सूखा धनिया डाल के इन सभी को अच्छे से मिक्स करें। मेरे पास हरा धनिया नहीं था, इसलिए मैंने सूखा धनिया यूज़ किया है फ्रेंड्स। तो ये लीजिए, बिल्कुल बढ़िया सा हमारे आलू फ्राई विथ मूंगफली रेडी हो चुके हैं। अब आप इसको सिंघाड़े की पूरी के साथ सर्व करेंगे, बहुत बढ़िया टेस्ट देता है, बिल्कुल परफेक्ट। आप देखिए, बिल्कुल मुंह में पानी ला देने वाली हमारी सब्जी पूरी बन करके रेडी है। आप एक बार इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करिए और अपने पूरे परिवार के साथ इंजॉय करिए।